जय मसीह के दोस्तों, मेरा नाम पास्टर अनिल कोचर है और मैं बॉम्बे शहर में रहकर परमेश्वर की सेवा करता हूं। आज का जो वचन मैंने लिया है वो हमारे जीवन से संबंधित है, एक मसीह जीवन से। दोस्तों, हम ये विश्वास करते हैं और हम जानते हैं कि परमेश्वर ने हमें चुना है, लेकिन हमारा चुनाव किसके लिए है, हमें क्यों चुना गया है? कभी-कभी हम इस विचार को लेकर कंफ्यूज हो जाते हैं। आइए आज मैं इस विचार को संक्षेप में बताने के लिए आपके सामने हाजिर हूं। इसके लिए मैं दो वचनों को लेता हूं। दूसरा पतरस, उसका पहला अध्याय और उसका तीसरा और चौथा वचन। ध्यान से इस वचन को सुनिए और हम समझने की कोशिश करेंगे। उसकी ईश्वरीय सामर्थ ने उसी के पूर्ण ज्ञान के द्वारा जिसने हमें अपनी महिमा और सद्भावना के अनुसार बुलाया है, वो सब कुछ जो जीवन और भक्ति से संबंध रखता है हमें प्रदान किया है, क्योंकि उसने इन्हीं के कारण हमें अपनी बहुमूल्य और उत्तम प्रतिज्ञाएं दी हैं। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा और वचन है। धन्यवाद। दोस्तों, आज ये वचन हमें बताता है कि परमेश्वर ने हमें चुना है अपने लिए, अपनी महिमा कराने के लिए, अपने सुसमाचार को, अपने ज्ञान को दूसरों तक पहुंचाने के लिए। लेकिन होता क्या है कि हम परमेश्वर के चुनाव को अपने जीवन में महत्व देते हैं और हम अपने जीवन की इच्छाओं को पूरा करने के लिए परमेश्वर के राज्य में रहते हैं और परमेश्वर का आशीष पाना चाहते हैं। परमेश्वर हमें देता है। परमेश्वर कहता है, अगर हम वचन पढ़ेंगे तो मत्ती 6:31 से 33 के बीच में परमेश्वर ने कहा है, तुम क्या खाओगे, तुम क्या पहनोगे, तुम कहाँ रहोगे, इसकी चिंता मत करो, सिर्फ मेरी धार्मिकता की खोज करो तो ये सारी चीजें तुम्हारे पीछे हो लेंगी अपने आप। यानी कि परमेश्वर ने हमें चुना है अपने लिए। पहला कुरिन्थियों 6:19 कहता है कि तुम परमेश्वर के मंदिर हो, पवित्र आत्मा तुम में वास करता है, लेकिन तुम अपने नहीं हो। जी हाँ, हम अपने नहीं हैं, हम अपने लिए जीवन नहीं व्यतीत कर सकते हैं। इसलिए दूसरा पतरस 1 का जो तीसरा वचन है उसमें लिखा हुआ है कि उसकी ईश्वरीय सामर्थ्य ने खुद निर्णय लिया और खुद उसने आपको भक्ति और जीवन से संबंधित हर चीज प्रदान कर दी है, क्योंकि आप उसकी महिमा करें, उसके गुण गाएं, उसकी प्रशंसा करें, दुनिया को बताएं, दुनिया के सामने एक गवाह के रूप में, एक राजदूत के रूप में आप सामने खड़े रहे। हमारा जीवन हमारा अपना नहीं है। और इसी का चौथा वचन क्या कहता है कि उसने इन्हीं के कारण हमें बहुमूल्य प्रतिज्ञाएं और उत्तम प्रतिज्ञाएं दी हैं। बहुमूल्य, जिनकी कोई कीमत नहीं है, वो प्रतिज्ञाएं, वो प्रोमिसेस हमारे जीवन में कब काम करेंगी मेरे भाई? जब हम उसी के अनुसार अपने जीवन को बिताएंगे। उस जीवन में हमारा अपना रत्ती भर भी स्वार्थ नहीं होगा। हम अपने बारे में नहीं सोचेंगे, परमेश्वर सोचेगा हमारे बारे में, क्योंकि परमेश्वर बता रहा है इस वचन में कि उसने भक्ति और जीवन से संबंधित हमें सारी चीजें दे दी हैं। हमें और कुछ मांगने की जरूरत नहीं है। हमें वो अपने आप अपने उपयुक्त समय पर, उचित समय पर अपने आप हमें हर चीज मिलती जाएगी। हमें अपने जीवन को समर्पित करना है पूरे मन से, पूरी बुद्धि से, पूरी शक्ति से, पूरी आत्मा से परमेश्वर के चरणों में, और उसकी ही इच्छा पूरी करने के लिए अपने जीवन को व्यतीत करना है। चाहे इस संसार में रहते हुए हमें सताव आए, चाहे दुख आए, चाहे आजमाइशें आए, चाहे कोई भी भयंकर बीमारी आए, लेकिन हमें उसकी इच्छा के अनुसार ही चलना है। ये बात अपने मन में बैठा बैठानी है और इसी के अनुसार अपने जीवन को बिताना है। और यही परमेश्वर की इच्छा भी है, और इसीलिए परमेश्वर ने आपको चुना है। इसीलिए परमेश्वर चाहता है कि आप इस धरती पर रहते हुए स्वर्ग का अनुभव करें। वो आत्मिक शक्तियां, वो मन की शक्ति, वो विचार, वो पूरा ज्ञान परमेश्वर ने क्यों दिया है आपको, क्यों आपकी बुद्धि खोली है? ताकि आप उस स्वर्गीय चीजों को धरती पर लाएं, उस स्वर्गीय सामर्थ्य को धरती पर पेश करें और परमेश्वर की महिमा गाएं। हालेलुया। तो दोस्तों, विश्वास करिए और आशीष पाइए कि परमेश्वर ने आपको चुना है। इसलिए अपने आप को पूरी तरीके से समर्पित करके परमेश्वर के चरणों में रहिए। दुचित्ता मन नहीं होना चाहिए मेरे भाई। हम ये भी कर रहे हैं, हम नौकरी भी कर रहे हैं, हम परमेश्वर की सेवा भी कर रहे हैं, I am sorry, नहीं, पूरी तरीके से संपूर्ण मन से। अगर हम कुछ और कर रहे हैं, इसका मतलब हमें हमें परमेश्वर पर भरोसा नहीं है कि वो हमारी पूरी जो इच्छाएं हैं, हमारी ज़रूरतें पूरी करेगा, वो करेगा। हम सब कुछ छोड़िए। मैं बॉलीवुड से आता हूँ और मैं बॉलीवुड में पांच फिल्मों का हीरो रह चुका हूँ मेरे भाई। मैं डायरेक्ट कर चुका हूँ कई serials, I am a director also, मैं सिंगर हूँ। लेकिन जब मैं प्रभु में आया तो मैंने पूरी तरह से परमेश्वर को समर्पित कर दिया, पूरी इंडस्ट्री छोड़ दी। मेरे पास कोई, मैं कोई काम नहीं करता हूँ, मैं सिर्फ परमेश्वर की सेवा करता हूँ और मैं बहुत बहुत आशीषित हूँ। मुझे किसी चीज़ की कोई कमी घटी नहीं है। जिस चर्च का मैं पास्टर हूँ, मैं उस चर्च से भी पैसा नहीं लेता हूँ। ये परमेश्वर ही है जो मुझे पाल रहा है, ये परमेश्वर ही है जो पल पल मुझे बताता है कि उसने मुझे भक्ति और जीवन से संबंधित हर चीज़ जो दे दी है, मुझे पल पल उचित समय पर मिलती रहती है। इसलिए आइए हम धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर का और उस परमेश्वर का धन्यवाद दें और हम आज वाचा बांधें, उस चीज़ को समझें कि हम परमेश्वर के लिए ही चुने गए हैं और हमें परमेश्वर के लिए ही अपना जीवन बिताना है। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम के लिए धन्यवाद। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूँ। आमीन, आमीन, आमीन।